हेलो दोस्तों, गेट्स मेशिज में आपका स्वागत है नेक्स्ट एक्जाम्पल ओन डिएफे दिजाइनिंग इस वी आपको डिएफे फर दे लेंगवेज एल और वो लेंगवेज सारी स्ट्रिंग को असेप्ट करें यहाँ पर क्या denote कर रहा है? लेकिन कौन सी स्ट्रिंग्स? अल स्ट्रिंग्स विच विच एज इवन नमबर ओफ एज और इवन नमबर ओफ बी यहाँ पर मैं पहले आपको बता दू कि यह जो कोशन है ना इवन नमबर ओफ एवन नमबर ओफ बी इसके लावा यहाँ पर हम चार कोशन और करेंगे इवन नमबर ओफ ए ओड नमबर ओफ बी ओड नमबर ओफ बी इवन नमबर ओफ ए और नमबर ओफ ए और नमबर ओफ बी यह चारों कोशन जो है वो इस वीडियो में cover हो जाएंगे और यह competitive exams के point of view से इवन आपके college or university level के point of view से बहुत ज़्यादा important है बहुत बार यह question repeat होता है तो guys पूरे point जो है इस वीडियो में मैं आपको explain करने जा रहा हूँ तो guys फड़ावट से वीडियो को like करते हैं चैनल को subscribe करें अगर तक आपने नहीं किया and please press the bell button ताकि आपको सारी latest notifications मिलती रहे तो start करते हैं सबसे पहले हम focus कर रहे है even number of A, even number of B और बीच में क्या है and मतलब दोनो condition true होनी चाहिए and के case में ये भी true होना चाहिए ये भी true होना चाहिए जब दोनो true होते है तब answer मेरा क्या आता है true हता है तो यहनी and condition को fulfill करने के लिए सबसे पहले हम language लिखते है language which is a collection of string तो देखो इसमें सबसे minimum क्या आएगी सबसे minimum string कौन सी आ सकती है सबसे minimum string आएगी epsilon मतलब zero number of A, zero number of B और zero क्या होता है even number तो ये आगी सबसे minimum then हमारे पास आती है A, A number of A कितने है, two even, yes number of B कितने है, zero even, yes अकेला B, B number of B कितने है, two even, number of A, zero even, A, B आ सकता है नहीं number of A, one which is odd number of B, one which is odd तो ये नहीं आ सकता A, B, A, B आ सकता है yes, number of A, even है number of B, even है order का कोई matter नहीं है अकेला A, A, B, B भी आ सकता है yes order कोई matter नहीं कर रहा बस number of A, even होने चाहिए number of B, even होने चाहिए ऐसी B, B, A, A, B आ सकता है B, A, B, A, B आ सकता है A, B, B, A, ये भी आ सकता है B, A, A, B, ये भी आ सकता है इस type की बहुत सारी strings जो है वो इसमें आ सकती है तो यहाँ पर हमें इसी को ध्यान में रखते हुए इसको बनाने, DFA को तो सबसे पहले हम बना रहे हैं सबसे पहली हमारे पास जो stage है और उसी stage को हम क्या बना देंगे starting state and ending state reason उसका क्या है starting में मैंने कोई भी symbol नहीं दिया zero symbol, ना मैंने A दिया ना मैंने B दिया और यहाँ पर मैं आपको बता दू हम दो alphabet के उपर काम कर रहे है दो input symbol है हमारे पास A and B तो ना मैंने A दिया और ना मैंने B दिया तो मैंने starting में ही जो है वो accept करवा दिया लेकिन यह क्या accept कर रहे है यह accept कर रहे है epsilon तो सबसे minimum string कौन सी है epsilon तो मैंने ना A को accept करवाया ना मैंने B को input दिया तो ना A ना B कुछ भी input नहीं दे रहे तो by default यह accept क्या कर रहा है epsilon तो पहली condition मेरी true होगी अब मैंने A और A के लिए करना है तो let's suppose मैंने A के लिए इसको next state इस state का नाम गया देते हैं Q0 next state है हमारे पास Q1 तो Q1 पे हमने A को पहुंचा दिया अब first A आया मतलब अगर 1 A आता है तो 1 A का मतलब क्या है odd तो हमने उसको किसी नई state पे पहुंचा दिया let's say state is Q1 तो अगर second A आता है तो हम चाहते हैं कि अगर second A आ रहा है ना तो वो वापिस आ जाए वापिस आने का मतलब है कि वो final state की तरफ आ जाए ताकि 2 A का मतलब है accept होने ही चाहिए because it is a even तो अब 2 नहीं चाहें 4 हो A, A third A आएगा तो इदर जाएगा fourth A आएगा accept fifth A वापिस sixth A accept seventh है नहीं accept eighth accept तो इस तरीके से आपने A के लिए design कर दिया same हम चाहते है B के लिए तो let's suppose मैंने B के लिए क्या किया Q2 state पे पहुंचा दिया अब Q2 state पे same हम ऐसी वापिस लेके आ रहे है क्योंकि अगर 1 B आता है that is a odd तो हम उसको नहीं state पे बन चाहरे है which is a normal state कोई final नहीं है simple Q2 लेकिन अगर second B आ गया तो हम चाहते हैं वो वापिस आ जाए second B के आते ही हमने उसको accept करवा दिया तो B के लिए इधर और second B third B नहीं accept होगा fourth B आएगा accept हो जाएगा fifth नहीं accept होगा sixth आती accept होगा तो यह इस तरीके से हमने design करनी है तो यह A, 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 B इस तरीके से तो accept हो रहा है लेकिन मुझे like A, B, B, A इस तरीके से accept करनी है या B, B, A, B इस तरीके से बहुत सारी strings आ सकती है और वैसे भी हमें DFA को पूरा complete करने है तो complete करने के लिए मैंने इसको तो A के लिए चला दिया और इसको B के लिए चला दिया इसको मैंने Q1 को A के लिए चलाया लेकिन B के लिए तो चलाया है नहीं तो B के लिए एक क्या है कि let's say मैंने self loop बना दिया लेकिन अगर मैं self loop यहाँ पर बना दूँगा तो होगा क्या A, B, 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 A देखो, accept हो रही है येस, ये भी accept हो रही है कैसे A, B, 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 A लेकिन ये तो accept ही नहीं होनी चाहिए because it contains odd number of B बट ये तो accept होगी तो यानि इसमें self loop आपको बनाना ही नहीं है ना यहाँ पर, ना यहाँ पर कहीं पर भी self loop नहीं आपको बनाना क्योंकि self loop के बनाते ही ज़रूरी नहीं है कि condition even वाली accept होगी, वो odd वाली भी accept करेगा, तो हम क्या करेंगे B के लिए इसको भेज देते है new state, let's say state is Q3 तो Q3 पर हमने भेज दिया और जब मेरा पास, let's suppose first B आया, first A आया A, B आया one B हो गया, one A हो गया हम चाहते हैं कि अगर second B आता है तो second B के लिए हम इसको वापिस पहुंचा देते हैं ताकि जब fourth A आएगा मतलब जब, like इस तरीके से A, B, B, E, इस तरीके से हम यहां पे कर रहे है Q2 में Q2 में, let's suppose अगर मेरे पास आता है B, A इस तरीके से, B, A, B, A इस तरीके से आ रही है, let's suppose B, A, A, B B, A, A, B अगर आती है मेरे पास तो देखो, B, A के लिए कहा जाएगा अब देखो, B यहां पे आ गया B आ गया Q2 पे पहुँचिए लेकिन A वाली तो आगे असेप्ट ही नहीं होगी क्योंकि A के लिए तो हमने चलाए है नहीं बट यह तो असेप्ट होनी चाहिए क्योंकि इसमें even number of A है, even number of B है तो इसको पूरा करने के लिए हम A के लिए इसको इधर चला देते हैं और A के लिए वापीस पहुचा देते हैं अब देखो B, A, A, B देखो यह भी असेप्ट होगी A, B, B, A यह भी असेप्ट होगी Double A followed by Double B, यह भी असेप्ट होगी Double B followed by Double A, असेप्ट होगी सारी स्टिंग जिसमें even number of A, even number of B आ रही है यह वो सारी की सारी स्टिंग जो है वो यह DFA असेप्ट करेगा तो देखो यह DFA मेरा सारी स्टेटS A और B के लिए जो है वो स्टार्ट हो चुकी है, चल चुकी है तो इस तरीके से आपको डिजाइन करना है अब लास्ट पॉइंट मैं आपको बता दू even number of A and even number of B यह तब DFA सेप्ट करता है अगर आप Q naught को, इस state को अगर आप क्या बनाते हो इस state को final बनाते हो बट अगर आपने Q1 को final बनाया Q1 को final अगर आप बनाते हो तो Q1 को final बनाने का मतलब है आपने इसको नहीं बनाया इसको final बना दिया अगर आपने Q1 को final बनाया तो यह क्या करेगा यह odd number of A even number of B odd A even B and बीच में लगा दो आप odd A and even number of B इसको accept करेगा अगर आपने Q2 को बना दिया final तो यह क्या करेगा अगर Q2 मेरी final है तो यह accept करेगा यहाँ पे odd B यह आप कह सकते हो even A and odd B को यह accept करेगा और final अगर आप Q3 को final बनाते हो Q3 को अगर आप final बनाते हो तो यह odd A and odd B को accept करेगा आप कोई भी string इस तरीके से लेके देखनो let's suppose आप A, B ही लेनो A, B में देखो number of A odd, number of B odd 1, 1 है तो देखो A पे कहा जाएगा? यहाँ पे जाएगा और B पे कहा जाएगा? यहाँ जाएगा देखो Q3 accept होगी तो Q3 का मतलब क्या है? odd A, odd B इस तरीके से आप चला सकते हो ऐसी let's suppose आपने ले लिया A, B, B A, B, B ले लो अब देखो number of A कितने है? 1, odd number of B, even मतलब number of A मेरे पास odd है even B है Q1 होनी चाहिए तो देखो A, B, B A, B, B तो देखो Q1 क्या accept कर रही है? A, B, B और A, B, B में क्या है? number of A, odd number of B, even तो आप इस तरीके से कोई भी string चेक कर लो बट आपको जो है question में जो भी आता है even A, even B तो ये वाली आजाएगी odd A, even B तो ये वाली आजाएगी odd B, यहाँ पे आएगा even A and odd B तो ये वाली आजाएगी odd A and odd B अगर रहते हो तो ये वाली आजाएगी तो जो भी question में आपको दिया हुआ ध्यान से चेक कर लेना उसके corresponding आप final stator decide perspective थेंक यू